हे गाइस तो रिसेंटली Samsung अपने काफ़ी सारे एप्लीकेशंस को अपडेट किया और अपडेट के बाद काफ़ी सारे नए नए फीचर्स bug fixes हमें देखने को मिला। तो सब कुछ चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। नाउ सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्विक शेयर से। और आप कितना ज़्यादा क्विक शेयर का इस्तेमाल करते हो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, मैं तो डेली यूज़ करता हूँ। तो रिसेंटली आपको मालूम ही होगा कि गूगल का जो नियर बाय शेयर है एंड जो क्विक शेयर है, ये दोनों अब भी एक ही हो चुका है। एंड क्विक शेयर होने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबल भी हो चुका है, स्पेशली पीसीज में। तो इस अपडेट में नया क्या है, अगर आप क्यूआर कोड के जरिए किसी भी डिवाइस में कोई भी चीज़ भेजते थे तो पहले ये तीन जीबी तक ही सपोर्ट करता था, बट अभी ये फाइव जीबी तक सपोर्ट करता है। नेक्स्ट Samsung कैलेंडर, तो Samsung कैलेंडर को भी एक नया अपडेट देखने को मिला है, जहां पे Samsung कैलेंडर के अंदर पहले कुछ बग्स था जो कि उसे फिक्स किया गया है इस अपडेट में। Next near by device scanning के अंदर भी एक मेजर अपडेट आ चुका है एंड इस अपडेट के अंदर स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है एंड बग्स को फिक्स किया गया है। और यहाँ पे ये जो सेकंड चीज है, support smart things BLE popup and Matter QR onboarding China, ये अदर कंट्रीज स्पेशली इंडिया के लिए भी ये मैटर नहीं करता है, ये सिर्फ और सिर्फ चाइना के लिए है। नेक्स्ट रिमाइंडर एप्लीकेशन के अंदर भी एक नया अपडेट आया है एंड इस अपडेट के अंदर फिलहाल सिर्फ बग्स को फिक्स किया गया है, बट इससे पहले जो कि अपडेट आया था उस अपडेट के अंदर काफी सारे हमें नए फीचर्स देखने को मिला था एंड स्पेशली जो सबसे बड़ा चेंज हमें देखने को मिला था उसके लिए आपको फोन की सेटिंग्स में जाना है एंड अलर्ट बैकग्राउंड एंड यहाँ से आप अपने पसंदीदा कोई भी बैकग्राउंड को चूज कर सकते हो एंड इसी के साथ आप कोई भी अपने गैलरी से फोटोज को भी चूज कर सकते हो। तो रिमाइंडर एप्लीकेशन का आप इस्तेमाल करते हो कि नहीं कमेंट करके जरूर बताना, मैं पर्सनली उतना ज्यादा इस्तेमाल नहीं करता हूँ। नेक्स्ट Samsung टिप्स एप्लीकेशन के अंदर भी एक नया अपडेट आया है एंड यहाँ पे कोई भी चीज मेंशन नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे 6 मार्च को ये अपडेट आया था। तो टिप्स एप्लीकेशन बेसिकली Samsung का अगर आप कोई भी फोन इस्तेमाल करते हो एंड उस नए कोई भी अगर अपडेट आता है तो आपको यहीं पे इसका यूजर मैनुअल देखने को मिलता है एंड क्या कुछ नए फीचर्स आया है ये भी आपको देखने को मिलता है। तो सेटिंग्स में जाके एकदम नीचे आपको टिप्स एंड यूजर मैनुअल आपको देखने को मिलेगा। एंड जैसे कि ये फोन है Samsung Galaxy S twenty one F E five G, तो रिसेंटली मतलब रिसेंटली नहीं दिसंबर के महीने में वन you आई सिक्स का अपडेट आया है। तो वन you आई सिक्स अपडेट के बाद इसका जो बेसिक फीचर्स है क्या कुछ आप कर सकते हो ये सभी चीजें आप इसके जरिए पता लगा सकते हो इस टिप्स के जरिए। Next Samsung one U I home का भी एक नया अपडेट आया है एंड इस अपडेट के अंदर काफी सारे नए चीज Samsung ने इंट्रोड्यूस किया है। सबसे पहला तो जो भी एनिमेशन है उसे बहुत ज्यादा स्मूथ किया गया है। काफी सारे लोगों को मैंने देखा ट्विटर पे या फिर एक्स पे अभी बात कर रहे हैं, इस नए अपडेट को करने के बाद जो एनिमेशन है वो बहुत ज्यादा स्मूथ हो चुका है। एंड कुछ कुछ Samsung के फोन में ऐप होल्डर्स के अंदर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था उसे फिक्स किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है। अगर आप अपने सारे डेटा को बैकअप रखने के बाद फिर से रिस्टोर करते थे स्मार्ट स्विच के द्वारा, तो कभी कभार ये वन you I home error देखने को मिलता था, तो इसे भी फिक्स किया है इस नए अपडेट के साथ। लेकिन ये जो नया अपडेट है ये सारे Samsung के फोन्स में आपको देखने को नहीं मिलेगा, including S twenty one F E five G. कुछ दिन के बाद ही इसमें हमें नया अपडेट देखने को मिलेगा। अभी जो करंट वर्जन चल रहा है वो 15.0.09.1 का चल रहा है, जो कि 29 जनवरी को हमें देखने को मिला था। नेक्स्ट Samsung हेल्थ एप्लीकेशन के अंदर एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है। वैसे मैं इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल नहीं करता हूं, बट काफ़ी सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेगा इस व्हाट्स न्यू सेक्शन के अंदर। नेक्स्ट ऑटो ब्लॉकर एप्लीकेशन के अंदर भी एक नया अपडेट हमें देखने को मिला है एंड इस ऑटो ब्लॉकर फीचर को Samsung ने recently one U I six dot O के साथ ही इंट्रोड्यूस किया था। तो ये एक फोन की सिक्योरिटी रिलेटेड फीचर है, तो इस एप्लीकेशन को अपडेट जरूर कर लेना। तो ये थे कुछ मेन मेन एप्लीकेशंस का अपडेट जो कि रिसेंटली Samsung ने प्रोवाइड किया है। अब इसके अलावा Samsung ने और भी काफी सारे जो कि Samsung का एप्लीकेशन है, लाइक इंटरनेट ब्राउजर हो गया, ये सभी एप्लीकेशंस के अंदर अपडेट देखने को मिला है। तो इन सारे एप्लीकेशंस को आप किस तरह से अपडेट कर सकते हो, तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा Samsung गैलेक्सी स्टोर में, फिर थ्री डॉट्स पे टैप करके यहाँ पे आपको अपडेट्स देखने को मिलेगा एंड यहाँ से आप उन एप्लीकेशंस को अपडेट कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.